उत्तर प्रदेश के Rampur में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आजम खान की जौहर यूनिवर्सिटी बचाने के लिए एक जनसभा को संबोधित किया। इससे पहले सिख समाज के लोगों ने उन्हें पगड़ी पहनाकर सम्मान किया।
मैं घोषणा करता हूं कि दुनिया भर के सिखों की तरफ से, दुनिया भर के सिखों की तरफ से हर मुश्किल में सिखों की मदद करने वाले महान योद्धा श्री अखिलेश को सबसे उच्चतम सम्मान पगड़ी पहनाई जा रही है। और मैं चाहूंगा जितने सरदार जी बैठे हैं मिलकर जकारा छोड़ दो, बोले सो निहाल। एक मैं कहूं जिंदाबाद कहना है, श्री अखिलेश यादव जी, सारे भारत की उम्मीदों के चांद श्री अखिलेश यादव जी, हमारे माननीय नेता श्री अखिलेश यादव जी। तो ये सम्मान मैं ना इन लड़कों की तारीफ करता हूं कि ये पहले ही पगड़ी को बनाकर पूनी वगैरह करके लाए थे, तो ज्यादा टाइम नहीं लगा। अखिलेश जी जब भी पगड़ी बांधते हैं तो गुस्सा न करना, पहले से खूबसूरत हो जाते हैं। आ, आ जाओ जी, आ जाओ इधर से। एक सरदार जी रह गए। एक मैं हैरान हूं सरदारों कि सरदार जी पर्दे के पीछे भी हो वहां भी पहचान लेते हैं, सरदार श्री अखिलेश यादव जी। तो मैं धन्यवाद करता हूं। अभी माननीय बहन जी ने।
वहीं अखिलेश यादव ने सांसद आजम खान का नाम लिए बिना कहा कि एक दो मुकदमे लगे हों तो बात की जाए उनकी, एक आधा धारा लगी हो तो उसकी बात हो। केवल आजम खान पर मुकदमे नहीं, उनके साथ जितने भी लोग हैं उन पर गंभीर धाराओं में मुकदमे लगे, झूठे मुकदमे लगे।
और एक दो मुकदमे लगे हों तो बात की जाए उनकी, अगर एक आध मुकदमा लगा हो तो उसकी बात हो, एक आध धाराएं लगी हो तो बात हो। और केवल आदरणीय आजम खान साहब पे मुकदमे नहीं, आदरणीय आजम खान साहब के साथ जितने भी लोग हैं, अगर ये सरकार और प्रशासन पा गई तो उन पे गंभीर धाराएं और मुकदमे लग गए, झूठे मुकदमे लगे और ऐसी गंभीर धाराएं लगी जिसकी हम और आप लोग कभी लोकतंत्र में कल्पना नहीं कर सकते थे। और मैं तो कहता हूं पत्रकार, अगर एक साथ इतने किसी नेता पर मुकदमे लगे होंगे तो शायद इकलौते नेता हैं पूरे देश में आदरणीय आजम खान साहब जिन पर मुकदमे इतने एक साथ लग गए हों।
आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने आजम खान की जौहर यूनिवर्सिटी बचाने के लिए साइकिल यात्रा शुरू की है। ये यात्रा रोज कई जिलों से होते हुए लखनऊ में समाप्त होगी। News desk.